आरा अगास 1997 को मुंबई में ऐसा दिल दहला देने वाला हाथसा हुआ कि न्यूज में ये खबर देखने के बाद एक बार के लिए तो बॉलिवूड वालों को विश्वास भी नहीं हो रहा था कि ऐसा कुछ हो भी सकता है चलो 3D अनिमेशन की मदद से समझो ये वो मंदिर था जिसमें Famous T-Series Company के मालिक गुलशन कुमार सुबह 10 बजे पूजा करने पहुचे थे लेकिन दिक्कत वाली बात ये थी कि मंदिर के जश्ट साइड में ये जो धूप चाया अपार्टमेंट है इस अपार्टमेंट के जश्ट सामने एक नाई की दुकान थी और उस दुकान पर ही अंडर वर्ल्ड डॉन दाउद इबराहिम द्वारा भेजे गए तीन गैंक्स्टर्स मौजूद थे खेर 15 मिनिट बाद 17 बजे मंदिर से भार आकर गुल्चन कुमार साइड वाले धूपचाय अपार्टमेंट के बहार पागड अपनी गाड़ी की और भनने लगे वैसे ही तीनों मैंसे एक शूटर ने गुल्चन कुमार की कनपटी पर बंदूक रखी और बोला बहुत करली पूजा अब मरने के बाद करना इसके बाद डॉन दावद इबराहिम के शूटर्स ने वहाँ पर जो मौत का तांडव किया वो 3D अनिमेशन की मदद से देखकर आपके होशोड जाएंगे अगले कुछ मिंटो में इन तीनों ने 16 गोलियां गुल्चन कुमार में दाग दी और पूरी दुनिया को बस एक सवाल के साथ तूटा हुआ छोड़ दिया सवाल बस इतना सा कि आखिर गुल्चन कुमार को डॉन दावदिब ब्राहिम ने क्यों मरवाया 3D Animation की मदद से आज गुल्चन कुमार की पूरी कहानी तो समझेंगे ही लेकिन उसके अलावा मेरी सबसे बड़ी कोशिस ये रहेगी कि आपको ऐसा फील होगा कि T-Series के फाउंडर गुल्चन कुमार के साथ हुए सभी इंसिडेंट्स के दौरान आप वहाँ पर खुद गुल्चन कुमार को ये बहुत अमीर परिवार में पैदा नहीं हुए थे उन्हें पता था कि उन्हें जादा से यादा पैसा कमा कर जल्दी से जल्दी अपने परिवार को सपोर्ट करना है इसलिए गुल्चन कुमार ने सिर्फ 23 साल की उम्र में ही एक कसेट शॉप खोली जिसमें वो दूसरी कमपनीज के गाने बेचते थे फिर उन्होंने सुपर कैसेट्स इंडस्ट्रीज नामसे एक म्यूजिक कमपनी बनाई जिसमें वो खुद के गाने बेचते थे और आप विश्वास नहीं करोगे कि इस मेहनती बंदे ने उस बिजनिस को इस लेवल पर ए इस से पहले कि हम गुलशन कुमार के हत्या वाले दिन की बात करें एक बात आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि गुलशन कुमार बहुती गुल्डन निचर के व्यक्ति थे वो हमेशा नए लोगों को मौका देते थे जैसे अनुरादा पॉडवाल, सौनु निकम, कुमा करते थे और अलग-अलग मंदिरों में डोनेशन भी किया करते थे, यहां तक कि उन्होंने वैश्नो देवी मंदिर में भंडारा भी स्टार्ट करवाया था, जो आज भी उनीके नाम से होता है, गुल्शन कुमार इतने सौफ्ट हार्टिट थे, कि पिंजरे में बंद की हत्या का, 1990 में रिलीज हुई आशी की मूवी से क्या कनेक्शन है, यह देखो, आपकी स्क्रीन पर यह बहुत ही टैलेंटिड म्यूजिक डिरेक्टर नदीम और श्रवन है, टी सिरीज ने फिल्म आशी की के गाने कंपोस करने का मौका दिया एक उभरती हुई जोड़ी को जो थी यह नदीम श्रवन की, इस मूवी के गानों की 20 मिलियन कोपीज भी की और इस सफलता की वज़े से टी सिरीज के सारे गानों में अल्मोस्ट नदीम श्रवन का ही म्यूजिक चलता था, बहुत बढ़िया म्यूजिक डिरेक्टर बनने के बाद नदीम ने गाना गाने क के लिए ready हो गए, जैसा कि गुलशन कुमार को लगा था, इन गानों पर कोई खास response नहीं आया और album पिट गई, जब company को काफी बड़ा loss होने लगा, तो गुलशन कुमार ने नदीम के गानों को प्रमोट करना एकदम बंद कर दिया, moreover T-Series, mid 90's आते आते इतना बड़ा brand ब प्रमोट कर रहे थे, इसी बात का बदला लेने के लिए उसने गुलशन कुमार को जान से मरवाने की सोची, और दिल धहला देने वाली बात ये है कि गुलशन कुमार को मरवाने के लिए नदीम में सुपारी भी दी, तो किसको, Underworld Don, दाओद इब्राहिम को, आप लोग ध्य के एक होटेल में गुलशन कुमार को मारने के लिए एक मीटिंग होती है, इस मीटिंग में म्यूजिक डिरेक्टर नदीम, दाओद इब्राहिम के छोटे बाई अनीस इब्राहिम और दाओद के राइट हैंड अबू सलेम गुलशन कुमार के मौत की तारीक लिख रहे थे, नदीम ने बताया कि कैसे गुलशन कुमार ने उसका जीना मुश्किल कर रखा है और वो दोनों उसकी हेल्प करें, अबू सलेम ने 25 लाग टोकन मनी लेकर गुलशन कुमार का पत्ता साफ करने की बात कही, अबू सलेम को ये फायदेगा सौदा लगा, क्योंकि वो म्यूजि कि कब टोइलेट जाता है, ध्यान रहे कि ये सब मैं अपनी मर्जी से नहीं बोल रहा, ये सारी बाते एस इस बुक में लिखी हुई है, जिस बुक का नाम है, My Name Is Abhu Salim, ये बुक उस समय के भहुती फेमस इन्वेस्टिकेटिव जर्नलिस्ट, S. हुसेन जैदी ने लिखी थ लेकिन बहुत अजीब बात है कि ये बात गुल्चन कुमार के भाई किशन कुमार ने उन्हें बहुत समझाई कि भाई पुलिस को बता दे, फिर भी गुल्चन कुमार ने ये 10 करोड़ की फिरोती वाली बात पुलिस को नहीं बताई, 9 अगस्त को फिर से अबुसलेम का call आय और फिर से फिरोती मांगने पर गुल्शन कुमार ने कहा तुम्हें पैसे देने से अच्छा है कि मैं वैश्णो देवी में भंडारा करवा दूँगा। अब आपने लोकेशन को सही से समझ लिया है तो इस केस को समझने में और भी मज़ा आएगा। गुल्शन कुमार के पास पहली दमकी का कॉल 5 अगस्ट 1997 को आया था दूसरी दमकी का कॉल 9 अगस्ट 1997 को आया था और फाइनल अटेक आज के दिन यानी 12 अगस्ट 1997 को हुआ था। और किसी आम दिन की तरह ही गुल्शन कुमार अपने काम पर जाने के लिए तयार हो रहे हैं। उन्होंने वाइट कुर्त और वाइट चपल पहनी है, घर से मंदिर जाने के लिए गुल्शन कुमार अपनी मरून कलर की मारूती S टीम में अपने ड्राइवर रूपलाल सरोच के साथ निकलते हैं। अच्छे से समझ लो कि गुल्शन कुमार इस मंदिर में गए थे, इसके जस्ट साइड में ये धूप चाया अपार्टमेंट है, उसके जस्ट सामने ये गाड़ी खड़ी हुई है, उसके बाद रोड को क्रॉस करके यहाँ अपार्टमेंट के सामने देखो, इधर ये नाई और तीसरा वाला है अनिल शर्मा, जस्ट अभी आपने नोटिस किया कि 3D अनिमेशन की मदद से किसी भी हार्ड कॉंसेप्ट या इंसिदेंट को समझना कितना इजी है, अगर आप भी ऐसी 3D अनिमेटेड वीडियो बनाना सीखना चाते हो, तो मास्टर 3D विद प्रोफेसर प्रीमियम ट्रेनिंग प्रोग्राम अभी के अभी जॉइन करो, 3D कोर्स अड्मिशन फीस पर हुज डिसकाउंट के लिए पिंड कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक्स को क्लिक करो, खेर, जैसे ही गुल्शन कुमार अपनी कार के पास पहुंचे, उनके पीछे होते ही अब्दोल्रॉफ उन पर 3 गोलियां और चला देता है, जो उनकी पीट में लगती है, तीन गोलियां लगने के बाद और बुरी तरह घायल होने के बाद भी, गुल्शन कुमार अपने आपको घसीटते हुए आगे भढ़ने लगते हैं, लेकिन अब्दोल्रॉफ भी उनके पीछे-पीछे अपने शिकार को फॉलो करते हुए चल रहा है, गुल्शन कुमार दीवार का सपोर्ट लेकर उठने का ट्राई करते हैं, पर वहीं गिर जाते हैं, ड्राइवर रूपलाल गुल्शन कुमार की मदद करने के लिए आगे आता है, और कलश उठाकर अब् राशेद और अनिल शर्मा ने 12 गोलिया और चलाई, वहाँ उपर देवी मा की फोटो लगी हुई थी, जिस मंदिर को गुल्शन कुमार ने खुद रिनोवेट करवाया था, आज उसी के पास उनका अंत इस भेंकर तरह से हो रहा था, ये बात सुनकर आपके होश उड़ जा चंदर लवांगरे और राजेश जोहरी, गुल्शन कुमार और ड्राइवर को उनी की कार में लिटा कर, कूपर हॉस्पिटल ले जाया गया, डॉक्टरस ने बहुत कोशिस की, पर गोलिया बोडी के इंपोर्टेंट पार्ट्स पर लगी थी, और लाग कोशिसों के बाद भ पहले ही अपने खबरी से मिल चुकी थी, फिर भी कोई स्टेप नहीं लिया गया, और ना ही इस हत्या गांड को रोका जा सका, तो क्या ये माना जा सकता है कि पुलिस भी अंडर वल्ड से डरती थी, खेट जिस इंसान ने अतने तगड़े तगड़े हिट भक्ती बजन भार जिसमें 19 लोगों पर इस मर्डर के चार्जिस लगाए गए, अब्दुलरॉफ को उमरकैत की सजा हुई और बाकी सबको प्रॉपर सबूत ना होने की वज़े से रिहा कर दिया गया, बात अगर म्यूजिक डिरेक्टर नदीम सैफी की करें, तो वो मर्डर के जस्ट बाद ही देश छोड़कर लंडन भाग गया और आज तक वापस नहीं आया, एक इंपोर्टेंट बात ये भी है कि जिन 19 लोगों पर मडर के चार्जिस लगाए गए, उनमें से एक नाम टिप्स कंपनी के ओनर रमेश तौरानी का भी है, रिपोर्टेडली जिनों ने T-Series को किया था और वो अभी भी जेल में ही है, काफी इंटर्व्यूज में नदीम सेफी ने अपनी तरफ से सफाई देते हुए साफ साफ कहा है कि उसका गुलशुन कुमार के मडर से कोई भी लेना देना नहीं है खैर इस वीडियो पर क्लिक करके ध्यान से समझो कि दुनिया के सबसे बड़े यूट्यूबर मिस्टर वीस्ट को ऐसी कौन सी रेर डिजीज है जिससे उसको डैडली कैंसर होने के और उसकी जान जाने के पूरे पूरे चांसे है